नमस्कार मित्रों, मैं pandit Umashankar Agnihotri, आप देख रहे हैं समस्याओं का समाधान। इस चैनल के माध्यम से आज हम जानेंगे मेष राशि के जातकों को कौन सी धातु का छल्ला धारण करना चाहिए जिससे उन्हें आर्थिक रूप से लाभ प्राप्त हो और उनके जीवन में खुशहाली प्राप्त हो। तो आइए जानते हैं, ज्योतिष में वैसे नौ ग्रह बताए गए हैं जिनका हमारे जीवन पर किसी ना किसी तरह से प्रभाव पड़ता है। इसी के चलते बहुत से लोग अपने ग्रहों को मजबूत करने के लिए तमाम तरह की धातु धारण करते हैं। धातुओं को ग्रहण करने का सबका अपना अपना तरीका होता है। कोई गले में लॉकेट के रूप में इसे धारण करता है तो कोई हाथों की उंगलियों में अंगूठी बनवा करके इन धातुओं को पहनता है। लेकिन अगर धातुओं को सही समय और राशि के अनुसार नहीं पहना जाए तो यह अशुभ फल दे सकते हैं। मेष राशि के जातकों को सोना या तांबा दोनों ही धातु फलदायी हैं। सोना या तांबा दोनों ही धातु इनको बहुत ही लाभदायक प्राप्त होंगी। तो इन धातु से बने हुए छल्ले को आप मंगलवार के दिन अगर सुबह आठ बजे से पहले पहन लें तो बहुत ज़्यादा लाभदायक आपको प्राप्त होगा। यदि आपका सूर्य कमज़ोर है तो सूर्य दोष भी कम होते हैं, इसलिए कि कमज़ोर होने पर जीवन में परेशानियां कम नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसे में यह तांबे की अंगूठी धारण करें, बहुत जल्द आपको इसका प्रभाव दिखेगा।